करीब डेढ़ साल पहले अजीत पवार अपने 40 विधायकों के साथ चाचा शरद पवार का साथ छोड़ करके महायुति गठबंधन में, यानी सरकार में आके शामिल हो गए। अब इतने सालों बाद एक एक करके उनके कुछ नेता उनका साथ अब छोड़ने लगे हैं। खासतौर से लोकसभा चुनाव के बाद जब से ये मालूम चला है कि हवा की बयार जो है वो एमवीए गठबंधन की तरफ़ है, तब से बहुत सारे नेता अजीत पवार का साथ छोड़ चुके हैं। अब ऐसे में एक बड़े विधायक जो चार बार विधायक रह चुके हैं, उनके एक बयान से सनसनी मच गई है। क्या सनसनी मच गई है, उन सब पे हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष कुमार सिंह और आप देख रहे हैं 4 PM Maharashtra. दोस्तों, अजीत पवार की एनसीपी के एक बहुत बड़े नेता हैं और चार बार विधायक भी रह चुके हैं। उनके एक बयान से महाराष्ट्र में सनसनी मच गई है। आखिर उन्होंने शरद पवार का साथ छोड़कर अजीत पवार के साथ जो एनसीपी बनी उसमें शामिल क्यों हुए, इसके पीछे का राज उन्होंने बताया है। क्या Maharashtravidhansabha चुनाव के ऐलान के साथ ही राष्ट्रवादी कांग्रेस यानी कि एनसीपी अजीत पवार जो है उनके साथ कुछ बड़ा खेल होने वाला है? आपको बता दें कि लगातार जिस तरीके से जन सम्मान यात्रा वो कर रहे हैं, आए दिन कुछ न कुछ बड़ी चीज निकलकर सामने आ रही है। अब देखिए, जो आपको जो मैंने बातें बताई कि कुछ बड़ा खेल होने वाला है, अब इन सवालों को लेकर महाराष्ट्र की राजनीति एक बार गरमाई हुई है। इसकी वजह है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधायक राजेंद्र शिंगणे। उन्होंने एक बयान दिया है। शिंगणे ने कहा है कि वो शरद पवार का साथ कभी नहीं छोड़ते, लेकिन मजबूरी के चलते उन्होंने पाला बदला था। शिंगणे ने कहा कि शरद पवार उनके अभी भी नेता हैं। इस बयान के बाद एनसीपी के दोनों धड़ों की राजनीति काफी गरमाई हुई है। अब सोचिए, जो नेता शरद पवार का साथ छोड़ के अजीत पवार की पार्टी में चला गया, वो ये साफ कह रहा है कि मजबूरी में छोड़ा, लेकिन उनके नेता अभी भी शरद पवार है। अब वहीं दूसरी तरफ चर्चा छिड़ी है कि कितने विधायक अजीत पवार का साथ छोड़ेंगे। राजेंद्र शिंगणे पांच बार विधायक हैं, वो पांच बार मंत्री भी रह चुके हैं। अब आप सोचिए कि इतने बड़े नेता इस तरह से बयान दे रहे हैं तो जो बाकी के नेता हैं उनके जहन पे क्या कुछ चलेगा। राजेंद्र शिंगणे ने वर्धा में एक कार्यक्रम में एनसीपी, जो शरद पवार की एनसीपी है, उनके साथ में मंच साझा किया। इसके बाद शिंगणे ने मीडिया से बातचीत में कहा कि उन्होंने शरद पवार का हमेशा सम्मान किया है। शिंगणे ने बुल्ढाना जिले के सिंदखेड़ा राजा सीट से विधायक है और शिंगणे ने कहा कि उन्होंने तीन दशक तक पवार के नेतृत्व में काम किया है, वो हमेशा उनके कर्जदार रहेंगे। शिंगणे ने अजीत पवार के साथ जाने के पीछे की मजबूरी का भी खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि वो जिला सरकारी जो बैंक है उससे जुड़े हुए हैं और उसकी हालत ठीक नहीं थी, वो मुश्किल में था, इसीलिए वो अजीत पवार के साथ चले गए।
आगे क्या कुछ कह रहे हैं देखिए, शिंगणे कहते हैं कि मैं मानता हूं कि पवार साहब मेरे राजनीतिक जीवन में बड़ी भूमिका निभाई है और मैं उनका ऋणी हूं। मेरा जिला सहकारी बैंक संकट में पड़ गया और मैं मजबूरी में अजीत पवार गुट में शामिल हो गया। राज्य सरकार ने बैंक के लिए 300 करोड़ रुपए की राशि मंजूर की है, लेकिन मैं हमेशा पवार साहब का सम्मान करूंगा। तो ये बात जो है अब उन्होंने कही। अब देखिए कि क्या पिछले साल जो जुलाई की शुरुआत में जब अजीत पवार ने अपने चाचा शरद पवार के खिलाफ बगावत की थी तो चौवन में से 40 विधायक अजीत पवार के साथ चले गए थे। अब लोकसभा चुनावों से पहले नीलेश लंके शरद पवार के साथ आ गए थे। वह शरद पवार के खेमे वाली एनसीपी से लड़कर अहमदनगर से सांसद बने। लोकसभा चुनाव में शरद पवार की पार्टी के आठ सांसद जीते। अजीत पवार की जो अगुवाई वाली एनसीपी है उनके चार सीटों में से सिर्फ एक सीट जीत पाई। बारामती में अजीत पवार की पत्नी की हार के बाद से एनसीपी विधायकों के जो शरद पवार के पास लौटने की चर्चा लगातार चल रही है। अब अजीत गुट के विधायक राजेंद्र शिंगणे जिस तरह से शरद पवार की तारीफ की है, उससे फिर अटकलें लग रही है कि चुनाव का ऐलान होते ही महाराष्ट्र में बड़ा खेला होगा। शिंगणे ने कहा कि मैं आज भी उन्हें जो है अपना नेता मानता हूं और मैंने अपने भाषणों में सार्वजनिक रूप से कहा है कि वो महाराष्ट्र के एक जन नेता है और भविष्य में भी पवार साहब का नेतृत्व तो राज्य और देश के लिए जो है वो लीडरशिप की तरह होगा, एक गाइड करने वाला होगा। ये तमाम बातें हैं राजेश शिंगणे जो है वो कहते नजर आ रहे हैं। अब देखिए कि ये बड़े नेता हैं और चार से पांच बार वो विधायक रह चुके हैं और ऐसे में अगर राजेश सिंह ने इस तरीके से बयान देते हैं तो जाहिर सी बात है जो इनके फॉलोअर्स हैं, जो इनको कई सारे नेता मानने वाले होंगे क्योंकि बहुत सीनियर नेता है, तो ऐसे में उन पर भी फर्क पड़ेगा। और जिस तरीके से कोशिश चल रही है अजीत पवार की तरफ से कि पार्टी को जन सम्मान जो यात्रा निकाला है, अब वो जन सम्मान यात्रा पार्टी की पार्टी की जन सम्मान यात्रा है, उसे वापस जो है रिवाइव करने के लिए एक तरीके से कहीं ना कहीं लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं खुद के नेता जो है वो ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं साथ छोड़ने का मूड जो है वो बनाते नजर आ रहे हैं, क्योंकि पीछे हमने देखा कि पिछले एक डेढ़ महीने में बहुत सारे नेता अजीत पवार का साथ छोड़कर शरद पवार के साथ चले गए। और ऐसे में जब इतने बड़े नेता राजेश शिंगणे ने मंच साझा किया है और साथ ही साथ शरद पवार की तारीफ की है, तो इससे भी अटकलें तेज हो गई हैं कि क्या आने वाले दिनों में राजेश शिंगणे शरद पवार का हाथ थामेंगे और क्या वो शरद पवार के एनसीपी के साथ चले जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो ये अजीत पवार के लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, फिर लौटेंगे तो बात करेंगे महाराष्ट्र की किसी बड़ी खबर पर। तब तक आप देखते रहिए 4PM Maharashtra और मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।